नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक और इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। अभी हाल ही में सभी न्यूज़ चैनल में, यूट्यूब वीडियोस में आपने देखा रहेगा कि बीएसई DMA यानी कि direct market access retail investors के लिए भी ला रही है। पहले भी ये DMA था, लेकिन ये सिर्फ इंस्टीट्यूशनल traders के लिए या फिर ब्रोकरेज फंड के लिए थे। लेकिन अभी ये जो है राइट्स जो retail investors है उनको भी दे दिया जा रहा है। लेकिन क्या एक्चुअली दे देने से retail investors का जो प्रॉफिट होता है, इंट्राडे trading हो या फिर फ्यूचर एंड ऑप्शन trading हो या फिर Investment हो, एक्चुअली उसमें कुछ प्रॉफिट होने वाला है या जस्ट एक पब्लिक एक स्टंट दिखाया जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी जो करंट सिनेरियो है उसमें retail investors को क्या नहीं मिलता है जो DMA नहीं होने के कारण। तो सबसे पहला बात यह है कि जो retail investors है उनको जो डेटा उनके टर्मिनल में दिखाई देता है वो डायरेक्टली बीएसई या nse से नहीं आता है, वो आपको आता है आपके ब्रोकर से। अगर आपका अकाउंट जीरोधा के पास है तो आपका जो डेटा दिखाई दे रहा है वो आ रहा है जीरोधा से। इसी तरह से शेयर खान वालों को शेयर, शेयर खान के साथ आ रहा है। और इसमें एक दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है कि जब भी आप ट्रेड प्लेस करते हो तो पहले आपको जो जाता है डेटा वो जाता है आपके ब्रोकर के पास, जीरोधा के पास, और उसके बाद क्या होता है कि वो ऑर्डर प्लेस करते हैं आपके बिहाफ में बीएसई के साथ या nse के साथ, और फाइनली वो ट्रेड एग्जीक्यूट होता है। तो इसमें क्या होता है कि कब आपको जो डेटा बीएसई या nse से डायरेक्टली आना चाहिए था वो ब्रोकर के थ्रू आने से आपको आपके स्क्रीन में थोड़ा डिले होके दिखाई देता है, जिससे कि जो माइक्रो सेकेंड या फिर नैनो सेकेंड में जो ट्रेड वहाँ पे एग्जीक्यूट होते हैं वो आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हो, आप उसको नहीं देख पाते हो। तो अभी जो डायरेक्ट जो मार्केट एक्सेस मिल जाएगा आपको, तो अभी क्या होगा कि आपको जो डेटा nse और बीएसई से आना चाहिए वो वहीं से आएगा, यानी कि हर एक ट्रेड आपको दिखाई देगा आपके टर्मिनल पे। और जो दूसरा प्रॉफिट क्या होगा कि जब भी आपको प्राइस दिखाई देगा, जो आपने कभी-कभी देखा रहेगा ना, इतना फटाक से प्राइस चेंज होता है कि आपको कुछ बिलीव ही नहीं होता है कि एक्चुअली वहाँ पे कुछ हुआ क्या, तो वो वैल्यूज़ भी आपको दिखाई देंगे। और आप अगर फास्ट ट्रेडर हो तो आप उसका बेनिफिट ले सकते हो। आप स्टिप जो डाउनफॉल होता है या फिर अप होता है, जो शैडो बनते हैं ना, उसमें भी आप ट्रेड लेना शुरू कर सकते हो और आपको प्रॉफिट वहाँ से उस तरीके से भी ले सकते हो। बेसिक सा क्वेश्चन निकल के आता है कि जो ये चेंज हो रहा है एक्चुअली हो क्यों रहा है। तो ये लड़ाई है एक्सचेंज में जो टर्नओवर होती है डिफरेंट सिक्योरिटीज़ के ट्रेड से, उसको लेकर। तो आपको ये जानकर हैरानी नहीं होगी कि जो एफ एन ओ सेगमेंट है उससे जो ट्रांजैक्शन होता है या फिर ट्रेड होता है उससे 90% टर्नओवर वो है जो मार्केट में है, और जो 9-10% है वो है एम आई एस या फिर इंट्राडे, इंट्राडे में जो ट्रेडिंग होती है उससे, और सिर्फ 1% जो है ट्रेडिंग जो Investment के रूप में होता है, जो डिलीवरी आप बेचते या खरीदते हो उससे वो उसमें इन्वॉल्व है। तो इसमें अभी बीएसई को या सेबी को कौन से चार्जेस जाते हैं, उनको चार्जेस जाते हैं सिर्फ दो तरह के। एक तो होता है जो आप ट्रांजैक्शन चार्जेस होता है जो कि बहुत ही कम होता है, zero point zero zero three two five percent होता है, और जो दूसरा होता है सेबी चार्जेस जो पाँच रुपये पर करोड़ का होता है। इससे सेबी को और nse बीएसई को प्रॉफिट होता है। इसी तरह से जो ब्रोकर होते हैं बीच में, उनको किस तरह से बेनिफिट होता है, उनके मल्टीपल चार्जेस होते हैं जो उनको वहाँ से प्रॉफिट होता है। या एक तो पहला ब्रोकरेज फंड जो चार्जेस होते हैं वो होते हैं, और उसके बाद जो ये आपको एक डिपॉजिटरी जो टैक्स होता है जो आपको डिलीवरीज जब भी आप बेचते हो तो उसमें लगता है, चाहे आप एक शेयर बेचो या एक लाख शेयर बेचो, आपको मिनिमम जो 13.5 प्लस जीएसटी देना पड़ता है वो देना ही पड़ता है। तो ये सारा प्रॉफिट किसको जाता है, ब्रोकर को जाता है। तो ये सारे जो प्रोसेस है बीच में वो सारे अगर हटा दिया जाए DMA के अंतर्गत, तो मे भी जो हमारे retail investors है हमारे जैसे और आपके जैसे, उनको सस्ता हो सकता है ट्रेड करना। लेकिन ये अभी तक कुछ अनाउंसमेंट नहीं हुआ है कि ये किस तरह का होगा। तो अभी नेक्स्ट देखना पड़ेगा कि मार्केट में सबको डेटा फास्ट तो मिलने लगेगा और सबका एग्जीक्यूट ऑर्डर जो है फास्ट भी होगा, लेकिन क्या इससे एक्चुअली जो प्राइस जो होगा अभी जो लॉन्च करे करेगी सेबी, तो वो एक्चुअली क्या एग्जिस्टिंग जो मॉडल है ब्रोकर के साथ उससे कम रहेगा। और दूसरा पॉइंट ये है कि अचानक से इतने यूज़र्स बढ़ जाएंगे तो क्या सेबी इतना इंफ्रास्ट्रक्चर एक साथ डेवलप करने में, अरेंज करने में सक्षम होगा कि सबके डेटा को प्रोसेस आसानी से किया जा सकेगा, किसी को ग्लिच नहीं होगा, कोई भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो, होगा। तो एक भी बहुत बड़ा एक क्वेश्चन अराइज हो रहा है। और दूसरा है कि जितने भी ब्रोकर्स हैं उनके जो प्लेटफॉर्म है बहुत अच्छे से डेवलप हुए हैं, उनमें यूआई सब यूज टू हो गए हैं, सिंपल बना दिया गया है। और सभी के जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है उसमें बहुत सारे जो ऑर्डर एग्जीक्यूट कराने का या प्लेस करने का डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल्स वो प्रोवाइड कराते हैं, जैसे कि bracket order, trailing stop loss order या फिर एस एल, एस एल एम, ऐसे बहुत सारे ऑर्डर्स है। या फिर अगर आप शेयर खान यूज़ करते हो तो trade plus, trade, trade super plus, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस है। तो क्या वो सारे ऑप्शंस अवेलेबल रहेंगे DMA में, direct market access जब आप करोगे? तो ये सारा अभी देखना बाकी है। तो let's see कि कैसा रहता है ये DMA लॉन्च, और उसके बाद फिर देखा जाएगा कि आपको ब्रोकर के साथ रहना है या फिर डायरेक्ट DMA के साथ जाना है। उसमें एक और क्वेश्चन भी निकल के आता है कि अगर आपके बहुत सारे शेयर पड़े हुए हैं ब्रोकर के साथ और जब DMA में आपका अकाउंट ट्रांसफ़र हो जाएगा तो आपका जो अभी करंटली ज़ीरोधा या फिर शेयर खान या फिर आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के के साथ जो शेयर बचा हुआ है उसको जब बेचोगे या ट्रांसफ़र करोगे, कन्वर्ट करोगे DMA वाले अकाउंट में, तो क्या उसमें कुछ चार्जेस देने पड़ेंगे, वो सीमलेसली ट्रांसफ़र हो जाएंगे क्या? तो ये सब बहुत सारे क्वेश्चन है जिसका भी आंसर आना बाकी है।
इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। आपको ये वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा मेरे ख्याल से, तो आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस जरूर कर देना। Thank you, धन्यवाद।